Hello students, welcome to the pnt coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले हैं class 6 mathematics chapter 3 playing with numbers की नेक्स्ट एक्सरसाइज, exercise 3.2। तो चलिए देखते हैं इनके क्वेश्चंस वन बाय वन। तो फर्स्ट क्वेश्चन है test the divisibility of the following numbers by 2, यानी कि आपको टेस्ट करना है नंबर्स को कि क्या वो डिविजिबल होगा, डिवाइड होगा 2 नंबर से। तो जैसे कि स्टूडेंट्स पिछले वीडियो में हमने आपको basic concepts पार्ट 2 वाली वीडियो में पढ़ाया था कि divisibility रूल क्या होते हैं और कोई भी नंबर को कैसे चेक किया जाता है कि वो नंबर किसी पर्टिकुलर नंबर से डिवाइड होगा या नहीं होगा। तो 2 का divisibility रूल में हमने पढ़ा थे स्टूडेंट्स कि हम इसका कोई भी नंबर का लास्ट डिजिट या फिर वंस प्लेस वाला डिजिट चेक करते हैं। यहाँ पे अगर आखिरी में या वंस प्लेस वाला डिजिट में 2 है, 4 है, 6 है, 8 है, 0 है, मैं लिख देता हूं यहाँ पे लास्ट में, या फिर वंस प्लेस पे अगर 2, 4, 6, 8 या 0 है तो वो नंबर 2 से डिवाइड होगा। अब यहाँ पे देखिए लास्ट में क्या है, 9, तो ये नंबर 2 से डिवाइड नहीं होगा स्टूडेंट्स, क्लियर है। इसमें देखिए लास्ट में क्या है, 8, तो 8 है तो ये 2 से डिवाइड होगा। इसके लास्ट में क्या है स्टूडेंट्स, वंस प्लेस पे 7, तो 7 तो यहाँ पे नहीं है तो ये 2 से डिवाइड नहीं होगा। इसके बाद वाले में देखिए 1, तो 1 तो यहाँ पे नहीं है, मतलब कि 2 से डिवाइड नहीं होगा। क्लियर है स्टूडेंट्स। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें बोला गया है test the divisibility of the following numbers by 3, यानी कि क्वेश्चन तो सेम है स्टूडेंट्स कि आपको टेस्ट करना है divisibility, पर इस बार आपको चेक करना है 3 के लिए। एंड 3 का रूल क्या था, सम रूल, यानी कि आपको प्लस करके देखना है डिजिट को, और प्लस करने के बाद जो नंबर आता है अगर वो 3 से डिविजिबल है या 3 की टेबल में आता है तो इसका मतलब वो नंबर 3 से डिवाइड होगा। क्लियर है। अगर आपने हमारी बेसिक कॉन्सेप्ट वाली वीडियो जो कि पार्ट 2 वाली वीडियो थी वो नहीं देखे स्टूडेंट्स तो जरूर देखिए, क्योंकि उसमें हमने आपको divisibility रूल को बहुत डिटेल में और बहुत अच्छे से पढ़ाए हैं। तो देखिए यहाँ पे ये नंबर है, ओके, ये नंबर 3 से डिवाइड होगा या नहीं होगा, तो क्या करेंगे, सबसे पहले इनको प्लस करेंगे। तो 2 plus 3 plus 4 plus 6 plus 9 plus 3, okay, कितना आया, 2 plus 3 5, 5 plus 4 9, 9 plus 6 15, 15 plus 9 24, 24 plus 3 27। तो स्टूडेंट्स क्या ये 27 3 की टेबल में आता है? यस, 3 9 ज़ा 27। तो इसका मतलब ये जो नंबर है ये 3 से डिवाइड होगा। क्लियर है। ऐसे ही इसको भी चेक करेंगे। चलिए 9 plus 8 plus 7 plus 4 plus 5, चलिए प्लस करते हैं। 9 प्लस 8 हो गया आपका 17, 17 प्लस 7 हो जाएगा 24, 24 प्लस 4 28, 28 प्लस 5 इट्स 33। तो ये नंबर 3 टेन ज़ा 30, 3 इलेवन ज़ा 33, या फिर 3 से डिवाइड करेंगे तो पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा। इसका मतलब ये जो नंबर है ये 3 से डिविजिबल होगा। चलिए नेक्स्ट नंबर लिखते हैं। इसमें भी क्या करेंगे, प्लस करेंगे, 5 plus 4 plus 9 plus 3 plus 8 plus 5 plus 2।
चलिए प्लस करते हैं, 5 प्लस 4 9, 9 प्लस 9 18, 18 प्लस 3 हो जाएगा 21, 21 प्लस 8 29, 29 प्लस 5 34, 34 प्लस 2 36, राइट। तो स्टूडेंट्स ये जो है 3 से डिवाइड करेंगे तो 3 वन जा 3, 3 टू जा 6, पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा। इसका मतलब ये भी 3 से डिविजिबल होगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट नंबर देखते हैं। तो चलिए अब यहाँ पे इन डिजिट को प्लस करते हैं, तो लिखेंगे 8 प्लस 3 प्लस 7 प्लस 5 प्लस 4 प्लस 1। तो चलिए प्लस करते हैं, 8 प्लस 3 हो जाएगा ये 11, 11 प्लस 7 18, 18 प्लस 5 23, 23 प्लस 4 27, 27 प्लस 1 28, राइट स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स 28 जो है वो 3 के टेबल में नहीं आता है, राइट। 3 नाइन जा 27, 3 टेन जा 30, तो ये नंबर जो है वो 3 से डिवाइड नहीं होगा। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है? चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें बोला गया है test the divisibility of the following numbers by 4। तो यहाँ पे अगेन हमको डिविजिबिलिटी टेस्ट करना है, पर इस बार 4 के लिए चेक करना है। एंड 4 का रूल था कि लास्ट के 2 डिजिट चेक करते हैं, लास्ट के 2 डिजिट्स चेक करते हैं students. Okay, so let's see कैसे करेंगे। तो यहाँ पे जो लास्ट में 2 हैं वो कौन से नंबर हैं, 92। तो चलिए चेक करते हैं 92 जो है वो 4 से डिवाइड होता है क्या। तो 4 टू जा 8 माइनस करेंगे, ये हो जाएगा 1, 2 आएगा नीचे, तो 4 थ्री जा 12 माइनस करेंगे तो ये 92 डिवाइड हो गया। इसका मतलब ये पूरा का पूरा जो नंबर है वो 4 से डिवाइड होगा। क्लियर है? चलिए 4 के लिए नेक्स्ट नंबर देखते हैं। तो यहाँ पे नंबर है 98,576। तो क्या ये नंबर 4 से डिवाइड होगा? तो लास्ट के 2 डिजिट लीजिए, ओके 76, तो हम इसको डिवाइड करके देखेंगे। ओके 4 से देखते हैं, 4 वन जा 4, माइनस करेंगे 7 माइनस 4 3, 6 आएगा नीचे, 4 नाइन जा 36, माइनस कीजिए, ये पूरा पूरा डिवाइड हो चुका है, मतलब ये नंबर 4 से डिवाइड होगा स्टूडेंट्स। ओके क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे है 48,484, तो क्या ये नंबर डिवाइड होगा? चलिए चेक करते हैं। ये है 84 लास्ट के 2 डिजिट, तो 84 हमको दिख ही रहा है कि डिवाइड होगा। तो देखिए 4 से डिवाइड कर रहे हैं तो 4 टू जा 8 माइनस ये हो जाएगा कट, 4 आया नीचे, 4 वन जा 4, ओके माइनस कट, पूरा पूरा डिवाइड हो गया, मतलब ये 4 से डिवाइड होगा। ओके स्टूडेंट्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्या ये 98,246 4 से डिवाइड होगा? तो चलिए आखिरी के 2 डिजिट पकड़ते हैं। दिख रहा है वैसे तो नहीं होगा, फिर भी मैं आपको दिखाता हूं। चलिए 4 से डिवाइड करना है, 4 वन जा 4 माइनस कट, 6 आएगा नीचे, आप यहाँ पे 0 लिख सकते हैं स्टूडेंट्स, नो प्रॉब्लम। ओके 4 वन जा 4 माइनस करेंगे तो बच गया 2, रिमाइंडर बच गया स्टूडेंट्स।
यहाँ पे ये नंबर 4 से डिवाइड नहीं होगा क्योंकि पूरा पूरा डिवाइड नहीं हुए आखिरी दो डिजिट। ओके, क्लियर है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें बोला गया है test the divisibility of the following numbers by 5। यहाँ पे भी हमको टेस्ट करना है डिविजिबिलिटी, पर इस बार चेक करना है 5 के लिए। एंड 5 का रूल मैंने आपको पढ़ाया था कि लास्ट में या फिर लास्ट में या फिर वंस प्लेस पे या तो 5 होना चाहिए या तो 0 होना चाहिए स्टूडेंट्स। तो देखिए इसके लास्ट में 5 भी नहीं है, 0 भी नहीं है, तो ये नंबर 5 से डिवाइड नहीं होगा। इस केस में देखिए लास्ट में क्या है, 0, तो ये ऑब्वियस है कि ये 5 से डिवाइड होगा क्योंकि आखिरी में 0 है तो 5 से डिवाइड होगा ही होगा। अब यहाँ पे देखिए लास्ट में क्या है, 5 है, तो 5 है तो ये 5 से डिवाइड होगा। इसके लास्ट में क्या है, 4 है, 5 भी नहीं है, 0 भी नहीं है, तो ये स्टूडेंट्स 5 से डिवाइड नहीं होगा। बहुत ही सिंपल है, बस आपको रूल्स एक बार माइंड में फिक्स करना है। ओके स्टूडेंट्स, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें बोला गया है test the divisibility of the following numbers by 6, यानी कि यहाँ पे भी डिविजिबिलिटी को टेस्ट करना है, लेकिन इस बार नंबर है 6। ओके स्टूडेंट्स, तो स्टूडेंट्स 6 का रूल हमने बताए थे, 6 का डिविजिबिलिटी रूल था, आपको चेक करना होगा 2 के लिए एंड 3 के लिए, अगर दोनों से डिविजिबल है तो वो नंबर 6 से भी डिविजिबल होगा। ओके स्टूडेंट्स, तो चलिए यानी कि हमको यहाँ पे 2, 3 एंड देन 6, ओके तीनों लिखना होगा। तो पहले चेक करते हैं 2 के लिए कि क्या ये नंबर जो है ये 2 से डिवाइड हो रहा है, फिर चेक करेंगे क्या ये नंबर 3 से डिवाइड हो रहा है। अगर दोनों से डिवाइड होगा तो इसका मतलब वो नंबर 6 से भी डिवाइड होगा। ओके, अब देखिए 2 से कैसे चेक करते हैं, उसका लास्ट डिजिट देखिए, उसके लास्ट में अगर 2 4 6 8 0 है तो 2 से डिवाइड होगा, तो यहाँ पे 4 है तो ये 2 से डिवाइड होगा। 3 का रूल क्या था, सम रूल, यानी कि प्लस करके देखिए 7 plus 1 8, 8 plus 1 9, 9 plus 2 11, 11 plus 4 15, 15 3 की टेबल में आता है, 3 की टेबल में आता है मतलब 3 5 से 15 होता है, तो ये 3 से भी डिवाइड होगा। अब क्योंकि ये 2 से भी डिवाइड हो रहा है स्टूडेंट्स, 3 से भी हो रहा है, तो ये 6 से भी डिवाइड होगा। ओके, क्लियर है। तो यही चीजें इस नंबर के लिए भी चेक करेंगे स्टूडेंट्स। तो चलिए लिखेंगे 2 हैशटैग 3 एंड हैशटैग 6, यानी कि 2 से डिवाइड हो रहा है क्या, 3 से हो रहा है क्या एंड 6 से। तो 2 के लिए लास्ट डिजिट देखिए, यहाँ पे 2 4 6 8 0 नहीं है, मतलब कि ये 2 से डिवाइड नहीं होगा। जब 2 से डिवाइड नहीं हो रहा है तो 3 से चेक करने का कोई मतलब ही नहीं है, इसका मतलब ये 6 से भी डिवाइड नहीं होगा क्योंकि 2 से नहीं हो रहा है। दोनों से होगा तभी ये 6 से डिवाइड होगा, नहीं तो नहीं होगा स्टूडेंट्स। इतना क्लियर है। चलिए यही चीज चेक करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। तो लिखेंगे वापस से 2 के लिए चेक करेंगे, देन 3 के लिए चेक करेंगे, देन 6 के लिए चेक करेंगे। ओके, अब 2 के लिए चेक कीजिए, लास्ट में 2 4 6 6 है, मतलब ये 2 से डिवाइड होगा। 3 के लिए सबको प्लस करके देखिए स्टूडेंट्स, 5 प्लस 4 9, 9 प्लस 3 12, 12 प्लस 8 20, 20 प्लस 7 27, 27 प्लस 6 33। तो 33 जो है स्टूडेंट्स वो 3 से डिवाइड होगा, 3 वन जा 3, 3 वन जा 3 यानी कि 11 आएगा। तो ये नंबर जो है वो 3 से डिवाइड होता है। तो क्योंकि स्टूडेंट्स ये जो नंबर है वो 2 से भी डिविजिबल है, 3 से भी डिविजिबल है, तो ये नंबर 6 से भी डिविजिबल होगा। क्लियर है? तो चलिए लास्ट क्वेश्चन के लिए यही चीज ट्राई करेंगे फॉर 2, फॉर 3 एंड फॉर 6। चलिए वन बाय वन चेक करते हैं। तो क्या ये नंबर 2 से डिविजिबल होगा? उसके लिए लास्ट में देखिए 2 4 6 यानी कि ये 2 से डिविजिबल होगा स्टूडेंट्स, राइट। 3 के लिए आपको सबको प्लस करके देखना है, 4 प्लस 1 5, 5 प्लस 8 13, 13 प्लस 0 13, 13 प्लस 7 20, 20 प्लस 3 23, 23 प्लस 6 29। तो 29 जो स्टूडेंट्स वो 3 के टेबल में नहीं आता है, 3 नाइन जा 27 एंड 3 टेन जा 30। तो क्योंकि स्टूडेंट्स ये नंबर 3 से डिविजिबल नहीं है इसलिए 6 से भी डिविजिबल नहीं होगा। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है? चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें बोला गया है test the divisibility of the following numbers by 8। तो यहाँ पे भी हमको टेस्ट करना है divisibility, लेकिन इस बार जो चेक करना है वो नंबर 8 के लिए करना है। एंड नंबर 8 का रूल क्या था स्टूडेंट्स की लास्ट के लास्ट के 3 डिजिट जो है अगर वो 8 से डिविजिबल होते हैं तो वो नंबर भी 8 से डिविजिबल होगा। तो इस क्वेश्चन में देखिए 88,364 में आखिरी के 3 डिजिट पकड़िए 364। अब रफ में 364 को आप डिवाइड करके देखिए 8 से, क्या ये डिवाइड होता है? 8 फोर जा 32 माइनस कीजिए 6 माइनस 2 4, 3 माइनस 3 कट और 0, 4 आएगा नीचे, देन 8 फाइव जा 40 एंड रिमाइंडर बच गया 4। तो यानी कि स्टूडेंट्स 364 जो है ये कंप्लीटली डिविजिबल नहीं है 8 से, क्योंकि यहाँ पे रिमाइंडर 4 बच गया है। तो क्योंकि 364 डिविजिबल नहीं है इसलिए पूरा का पूरा नंबर भी 8 से डिविजिबल नहीं होगा। क्लियर है स्टूडेंट्स? चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट नंबर है स्टूडेंट्स वो है 27,314। तो इसके लास्ट के 3 यानी कि ये हो जाएगा 314। तो चलिए चेक करते हैं क्या 314 जो है वो 8 से डिविजिबल है या नहीं है। तो 8 थ्री जा 24, 8 फोर जा 32 बड़ा हो जाएगा, माइनस करिए, 11 माइनस 4 हो जाएगा 7, 2 माइनस 2 0 यानी कट, 7 आएगा, सॉरी 4 आएगा नीचे, 8 नाइन जा 72 माइनस करेंगे तो रिमाइंडर बच गया 2। तो क्योंकि ये 314 जो है वो 8 से डिविजिबल नहीं है स्टूडेंट्स, इसलिए पूरा जो नंबर है ये भी 8 से डिविजिबल नहीं होगा। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है? चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब जो नंबर है वो है 5,58,880। ओके स्टूडेंट्स, तो इसमें भी हमको लास्ट के 3 डिजिट चेक करना है कि क्या ये 8 से डिविजिबल होंगे। तो नंबर देखने से समझ में आ रहा है कि ये 8 से डिविजिबल होगा स्टूडेंट्स, क्योंकि देखिए एट वन ज़ा एट माइनस हो जाएगा तो जीरो, फिर एट आएगा नीचे तो एट वन ज़ा एट माइनस हो जाएगा तो कट, एंड जीरो का जीरो यहाँ पे आ जाएगा तो ये जीरो जीरो हो जाएगा। ओके, तो यानी कि 110 और पूरा पूरा डिविजिबल हो गया है, कोई भी यहाँ पे रिमाइंडर नहीं बचा। 8 से डिविजिबल होगा स्टूडेंट्स, क्योंकि यहाँ पे ये जो 880 है ये 8 से डिविजिबल है, तो ये पूरा का पूरा नंबर जो है वो 8 से डिविजिबल होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब यहाँ पे जो नंबर है वो है सिक्स लाख एटी थाउजेंड एट, तो यहाँ पे जो आखिरी के तीन डिजिट है वो है 008। तो चलिए चेक करते हैं कि 008 जो है क्या वो 8 से डिविजिबल होगा, तो ऑब्वियस है हाँ। अब देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पे जीरो जीरो कोई काम का नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, 8 से डिवाइड करेंगे तो एट वन जा एट, यानी कि डिवाइड हो गया है एंड रिमाइंडर कुछ भी नहीं बचा है। Okay, this is cut. So यहाँ पे रिमाइंडर नहीं है और ये 8 से डिविजिबल है, इसका मतलब ये पूरा का पूरा जो नंबर है ये भी 8 से डिविजिबल होगा। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है इतना? चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें बोला गया है test the divisibility of the following numbers by 9, यानी कि यहाँ पे भी आपको टेस्ट करना है divisibility, लेकिन इस बार जो चेक करना है वो है 9 के लिए। एंड 9 का रूल क्या था स्टूडेंट्स, हमने आपको पिछले वीडियो में पढ़ाए थे, वो था सम रूल, राइट। यानी कि सब डिजिट को प्लस कीजिए, प्लस करने पे ऐसा नंबर आता है जो कि 9 का मल्टीपल है या 9 की टेबल में आता है, तो वो पूरा का पूरा जो नंबर है वो 9 से डिविजिबल होगा। तो चलिए प्लस करते हैं, seven plus eight plus nine plus six plus five plus one, seven plus eight हो जाएगा ये आपका fifteen, fifteen plus nine twenty four, twenty four plus six thirty, thirty plus five thirty five plus one thirty six, कितना है स्टूडेंट्स, थर्टी सिक्स। तो स्टूडेंट्स क्या ये 36 जो है वो 9 की टेबल में आता है? तो यस, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, तो ये नंबर जो है 9 से डिविजिबल होगा। चलिए यही चीज अप्लाई करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। तो यहाँ पे प्लस करते हैं, seven plus five plus seven plus nine plus zero plus zero. चलिए प्लस कीजिए, कितना आता है, सेवन प्लस फाइव हो जाएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस सेवन हो जाएगा nineteen, nineteen plus nine twenty eight, twenty eight plus zero twenty eight, twenty eight plus zero twenty eight, तो यहाँ पे आ गया 28। तो स्टूडेंट्स क्या ये 28 9 की टेबल में आता है? नहीं, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स। तो ये जो नंबर है ये बेसिकली 9 से डिविजिबल नहीं होगा क्योंकि 28 जो है वो 9 की टेबल में नहीं आता है। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है? चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे भी आपको सबको प्लस करना है तो हो जाएगा 4 प्लस, देखिए 7 कितने बार है, 1 2 3 4, तो seven plus seven plus seven plus seven then plus zero plus four. चलिए सबको प्लस करते हैं, तो four plus seven eleven, eleven plus seven eighteen, eighteen plus seven twenty five, twenty five plus seven thirty two, thirty two plus zero thirty two, thirty two plus four thirty six, कितना आ गया 36। तो स्टूडेंट्स क्या ये 36 9 की टेबल में आता है?
So your answer should be yes. Nine four ज़ा थर्टी सिक्स। तो क्योंकि ये 9 की टेबल में आता है इसलिए पूरा नंबर जो है ये 9 से डिविजिबल होगा। क्लियर स्टूडेंट्स? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे भी आपको प्लस करना है। 5 plus eight plus seven plus zero plus nine plus six. तो चलिए सबको प्लस कीजिए। 5 प्लस 8 हो जाएगा 13, 13 प्लस 7 20, 20 प्लस 0 20, 20 प्लस 9 29, 29 प्लस 6 35। कितना आया? 35। तो स्टूडेंट्स क्या ये 35 9 की टेबल में आता है? नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स होता है एंड नाइन सिक्स ज़ा ट्वेंटी सेवन होता है। तो ये 35 जो है 9 की टेबल में नहीं आता है, इसलिए जो ये नंबर है स्टूडेंट्स ये 9 से डिविजिबल नहीं होगा। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है? चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें बोला गया है test the divisibility of the following numbers by 10। तो यहाँ पे भी आपको टेस्ट करना है divisibility को, लेकिन इस बार जो नंबर है वो है 10। एंड स्टूडेंट्स हमने 10 का जो divisibility रूल पढ़े थे कि लास्ट में जो है यानी कि वंस डिजिट पे क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। जीरो होगा तो, तो वो नंबर 10 से डिविजिबल होगा। राइट स्टूडेंट्स? तो चेक कीजिए इसके लास्ट डिजिट में जीरो है क्या? यहाँ पे जीरो नहीं है इसलिए 10 से डिविजिबल नहीं होगा। क्लियर है? लास्ट में जीरो होगा तो 10 से डिविजिबल होगा, नहीं तो नहीं होगा। यहाँ पे देखिए लास्ट में जीरो है, वंस पे है, तो ये 10 से डिविजिबल होगा। यहाँ पे देखिए सबसे लास्ट में क्या है, 4 है, जीरो नहीं है, तो ये 10 से डिविजिबल नहीं होगा स्टूडेंट्स। तो इस नंबर में स्टूडेंट्स लास्ट डिजिट जो है वो जीरो है, तो इसका मतलब ये नंबर 10 से डिविजिबल होगा। ओके, क्लियर है? चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें बोला गया है test the divisibility of the following numbers by 11। यानी कि इस क्वेश्चन में भी हमको टेस्ट करना है divisibility, लेकिन इस बार जो नंबर है वो है 11। इसका रूल क्या बताया था स्टूडेंट्स? तो चलिए क्वेश्चन से ही समझते हैं, बिकॉज इसका कोई वन लाइनर ऐसा कोई शॉर्टकट नहीं है जो मैंने आपको बताया हो, इसका एक पैटर्न है। तो जो नंबर है पहले उसको लिखेंगे, तो नंबर है 4 5 5 4 0 0। तो रूल ये था स्टूडेंट्स कि सबसे पहले वंस वाले डिजिट को पकड़िए एंड उसके बाद एक एक प्लेस को छोड़ करके आपको पेयर बनाना है। जैसे कि हम लेते हैं पहला प्लेस ये वंस वाला है, फिर एक नंबर छोड़ करके एक डिजिट छोड़ करके, उसके बाद 4, फिर एक डिजिट छोड़िए, फिर 5, फिर 4 छोड़ के कोई नंबर नहीं है तो रोक देंगे। अब यहाँ पे जो भी नंबर हुए हैं उनको प्लस करना है, तो 0 प्लस 4 4, 4 प्लस 5 हो जाएगा ये 9। ओके, और जो बाकी बच गए उनको पेयरिंग कीजिए, ये हमने पेयरिंग कर लिए, तो 0 प्लस 5 5, 5 प्लस 4 9। उसके बाद क्या करते हैं, इन नंबर्स को माइनस करते हैं, तो 9 माइनस 9 आंसर आया 0। तो यहाँ पे जो आंसर है वो या तो 0 होना चाहिए या फिर 11 की टेबल में आना चाहिए, तभी वो 11 से डिविजिबल होगा। अब क्योंकि यहाँ पे आंसर 0 आया है तो इसका मतलब ये नंबर जो है वो 11 से डिविजिबल होगा स्टूडेंट्स। क्यों? क्योंकि हमको आंसर 0 मिला माइनस करने पे, तो यहाँ तो 0 मिलना चाहिए या तो 11 की टेबल में आना चाहिए स्टूडेंट्स। इतना क्लियर है? चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सबसे पहले इस नंबर को लिखते हैं। चलिए जीरो कितने? One two three four five zero है, तो one two three four five and then one. फिर वंस प्लेस को पकड़िए, फिर एक एक नंबर छोड़ करके पेयरिंग कीजिए स्टूडेंट्स। ओके, तो one plus zero one, one plus zero one, one plus one two आ जाएगा ऊपर, एंड जो बचे हुए डिजिट है उनको पकड़िए तो नीचे जीरो आएगा, तो टू माइनस जीरो आंसर आया टू। तो देखिए यहाँ पे जीरो भी नहीं है और टू जो है वो इलेवन की टेबल में नहीं आता है, इसका मतलब ये जो नंबर है ये इलेवन से डिविजिबल नहीं होगा स्टूडेंट्स। क्लियर है इतना? चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अब जो नंबर है ये है triple three triple one students. चलिए लिखेंगे इसको triple three then triple one, ones place को पकड़िए एंड देन पेयरिंग कीजिए एक एक नंबर छोड़ करके, तो one plus one two, two plus three आ जाएगा five. Okay, then one plus three plus three यानी कि three plus three six plus one seven. अब यहाँ पे बड़े नंबर में से छोटे नंबर को माइनस करेंगे तो सेवन माइनस फाइव आंसर आ गया टू। ना तो जीरो मिला और ना ही इलेवन की टेबल में आता है। टू आता है क्या स्टूडेंट्स इलेवन की टेबल में? नहीं आता है, तो ये नंबर जो है वो इलेवन से डिविजिबल नहीं होगा। क्लियर? चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे जो नंबर है वो है five eight seven three zero nine. Ones place को पकड़िए, फिर एक एक छोड़ करके आप पेयरिंग कीजिए, तो एट प्लस थ्री हो जाएगा इलेवन, इलेवन प्लस नाइन हो जाएगा ट्वेंटी, राइट। फिर बचे हुए नंबर्स की पेयरिंग कीजिए, तो five plus seven twelve, twelve plus zero twelve, तो ट्वेंटी माइनस ट्वेल्व करेंगे तो आंसर आएगा एट। अब एट जो है स्टूडेंट्स वो इलेवन की टेबल में नहीं आता है, इसलिए जो ये नंबर है ये इलेवन से डिविजिबल नहीं होगा, right students. Okay students, I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।